नमस्कार दोस्तों, बीपीएससी मेंस को ध्यान में रखते हुए हिस्ट्री के अंतर्गत जितना भी इंपॉर्टेंट प्रश्न है सबको बारी बारी से कवर कराई जा रही है। आज इसी कड़ी में नेक्स्ट प्रश्न है, भारतीय स्वतंत्रता संग्राम में ट्रेड यूनियन एवं श्रमिक वर्ग के योगदान का वर्णन कीजिए। यहाँ से आपको मैं सिखाऊंगा कि किस प्रकार से आप मैक्सिमम मार्क अड़तीस नंबर का जो सवाल पूछा जाता है यहाँ से आप गेन कर सकते हैं। लेकिन इस बार आप लोगों ने बीपीएससी में ज़रूर देखा होगा एक चीज़ को कि यहाँ पे जो शॉर्ट जो ठीक है क्वेश्चन यहाँ पे दिया जा रहा है उसका आंसर लिखने के लिए यहाँ पे आठ आठ नंबर का आठ आठ नंबर का तीन सवाल पूछा जा रहा है और सात सात नंबर का दो सवाल पूछा जा रहा है और बीच से भी यहाँ पे प्रश्नों को पूछा जा रहा है। जैसे कि इस बार देखा हम लोगों ने अठारह सौ अंठावन का जो ठीक है एक्ट था, इसके अलावा यहाँ पे पटना कलम हो गया, नील विद्रोह हो गया। तो यहाँ पे संभावना पूरी पूरी यहाँ पे बन रही है कि इस पर बदलते पैटर्न के अनुसार अब बीपीएससी वही घिसी पीटी सवाल यहाँ पे देने वाला नहीं है, बल्कि यहाँ पे बहुत अधिक चेंजेज ला रहा है। तो वैसे प्रश्नों को पूछे जाने की संभावना है। अगर अड़तीस नंबर का ना पूछे तो शॉर्ट में भी यहाँ पे पूछ सकता है। तो एक चीज़ों को आपको विशेष तौर पे ध्यान देने की ज़रूरत है। तो यहाँ पे सबसे पहले आपको शुरुआत करना है मजदूर संघ और श्रमिक वर्ग का उदय। खासकर इसको आप एक अंतर्राष्ट्रीय स्तर पे भूमिका देने की कोशिश करें, खासकर ब्रिटेन के औद्योगिक क्रांति से शुरुआत करें तो एक अच्छा प्रभावशाली शुरुआत माना जा सकता है। उसके बाद से अब यहाँ पे ट्रेड यूनियन एवं श्रमिक वर्ग का जो भी योगदान रहा है भारतीय स्वतंत्रता संग्राम में, यहाँ से आपको पूरा स्वदेशी आंदोलन से लेके भारत छोड़ो आंदोलन तक पूरा पूरा आपको दिखाने की कोशिश करना है। और उसके बाद से यहाँ पे निष्कर्ष होगा, बिल्कुल चेक एंड बैलेंस टिप्पणी के रूप में यहाँ पे आप कर सकते हैं। अब चलिए हम लोग यहाँ पे शुरू करते हैं परिचय में। तो यहाँ पे जो कि बात की जा रही है यहाँ पे श्रमिकों की, और जब भी यहाँ पे श्रमिकों की बात की जाएगी यहाँ पे तो फिर औद्योगिकरण के दौर को यहाँ पे सामने लाना होगा। तो यहाँ पे हम लोग श्रमिकों के संदर्भ में यहाँ पे बात करते हैं सबसे पहले अंतर्राष्ट्रीय स्तर पे। अंतर्राष्ट्रीय स्तर पे तो सबसे पहले चूंकि यहाँ पे ब्रिटेन में औद्योगिकरण की यहाँ पे शुरुआत हुई थी, औद्योगिकरण की यहाँ पे शुरुआत हुई थी, और जब औद्योगिकरण की यहाँ पे शुरुआत हुई थी तो वहाँ पे भी मजदूरों को बहुत अच्छा कह सकते हैं कि वेतन मजदूरी उनको नहीं मिलता था। इसके साथ साथ जो भी उनके साथ अन्य समस्या थी, जैसे कि काम के घंटे यहाँ पे फिक्स नहीं था, हेल्थ को लेके किसी प्रकार का वहाँ पे फैसिलिटी उनको दिया नहीं जा जाता था। उसी प्रकार से बाल श्रम हो गया, बुनियादी सुविधा की कमी हो गया, बहुत सारी बीमारियाँ हो गया। ये सारी चीज़ें देखेंगे तो ब्रिटेन में भी ये चीज़ कोई अछूता नहीं था। इसी के वजह से तो यहाँ पे एक जो थिंक टैंकर है, फायर ब्रिगेड जो विचारक है, कार्ल मार्क्स के द्वारा यहाँ पे बोला भी गया था कि दुनिया के मजदूरों एक हो जाओ, तुम्हारे पास खोने के लिए कुछ नहीं है सिवाय अपने पैरों के बेड़ियों के। तो यहाँ पे देखेंगे तो औद्योगिकरण से संबंधित जितनी भी समस्याएं यहाँ पे सामने आई थी उन सारे ही चीज़ों को यहाँ पे ध्यान में रख के समय समय पे वहाँ के मजदूरों के द्वारा यहाँ पे आंदोलन किया गया और फिर यहाँ पे ब्रिटिश संसद के द्वारा बहुत सारा यहाँ पे चार्टर लाया गया उन लोगों के द्वारा। धीरे धीरे पर्याप्त अधिकार उनको यहाँ पे दे दिया गया। लेकिन यहाँ पे दूसरे तरफ यहाँ पे आपको समझने का प्रयास करना है भारत के संदर्भ में यहाँ पे, चूँकि भारत में जब यहाँ पे उपनिवेशीकरण की प्रक्रिया यहाँ पे शुरुआत हो गई, औपनिवेशीकरण की प्रक्रिया यहाँ पे शुरुआत हो गई, तो यहाँ भारत में भी मजदूरों के साथ कुछ अलग स्थिति नहीं थी, बिल्कुल ये ब्रिटेन वाली सिचुएशन भारत में भी मौजूद थी। अब भारत में भी यहाँ पे ज़रूरी था कि किस प्रकार से एक यूनियन यहाँ पे किस प्रकार से एक संघ बनाया जाए, और ये हुआ भी। लगभग देखेंगे तो उन्नीस सौ बीस के आसपास यहाँ पे मजदूरों का पूरा पूरा ठीक है एक संघ बनाया गया, ट्रेड यूनियन जिसका यहाँ पे नाम दिया गया। उसी के बाद से धीरे धीरे देखेंगे तो बिल्कुल एक अखिल भारतीय यहाँ पे मजदूर संघ के रूप में, ट्रेड यूनियन कांग्रेस के रूप में बिल्कुल यहाँ पे कांग्रेस के साथ आपको चलता हुआ दिखाई देगा। हालांकि जब असहयोग आंदोलन यहाँ पे कमज़ोर हुआ या जब उसे वापस ले लिया गया तो एक समय वहाँ पे ठीक है उनका प्रभाव कम भी हुआ, जिसकी वजह से वामपंथियों का प्रभाव बढ़ता गया। तो पूरा का पूरा यहाँ पे प्रभाव ऐसा नहीं था कि कांग्रेस का बिल्कुल छूट गया, कांग्रेस का भी था लेकिन वामपंथियों का भी था, लेकिन उसी में से जो कांग्रेस की विचारधारा से प्रभावित थे उन लोगों ने पूरी तरीके से भारत के स्वतंत्रता संग्राम में साथ दिया ही दिया। अब कैसे दिया, क्या दिया, इन्हीं सारे चीज़ों को आपको ठीक है लिखने का प्रयास करना है पूरा का पूरा। तो चलिए हम लोग यहाँ पे शुरुआत करते हैं इसका नेक्स्ट पार्ट, मजदूर संघ और श्रमिक वर्ग का भारतीय स्वतंत्रता संग्राम में योगदान। अब यहाँ पे देख पा रहे कुल जो भी यहाँ पे छह टाइप का जो योगदान है, या फिर कह सकते हैं कि जो भी यहाँ पे आंदोलन रहा, इसमें किस तरीके से यहाँ पे मजदूरों का या फिर श्रमिक वर्ग का यहाँ पे योगदान रहा, सबको यहाँ पे डिटेलिंग करने का प्रयास करना है। तो यहाँ पे नंबर वन बात करते हैं हम लोग यहाँ पे स्वदेशी आंदोलन के द्वारा। तो स्वदेशी आंदोलन का अगर देखा जाए तो सबसे जो प्रमुख जो कारण था बंगाल विभाजन। उन्नीस सौ पाँच में देखिए जब बंगाल का विभाजन यहाँ पे किया गया, बंगाल का भी विभाजन किया गया, तो उसी समय यहाँ पे स्वदेशी जो मूवमेंट छेड़ा गया कांग्रेस के यहाँ पे गरमपंथी नेताओं के द्वारा, कांग्रेस के गरमपंथियों नेताओं के द्वारा नेताओं के द्वारा तो इन लोगों ने यहाँ पे श्रमिकों से सहायता भी मांगा। तो यहाँ पे ध्यान रखिएगा, श्रमिकों से सहायता जब मांगा तो श्रमिक वर्गों ने पूरी तरीके से यहाँ पे पार्टिसिपेट किया, श्रमिक वर्ग ने पूरी तरीके से यहाँ पे पार्टिसिपेट किया ही किया। और इसके वजह से देखेंगे तो जो आंदोलन का एक विकराल जो रूप दिखाई दिया, ऑलरेडी आप लोग देख चुके हैं स्वदेशी आंदोलन में कि किस प्रकार से विदेशी वस्तुओं का बहिष्कार किया गया, विदेशी कपड़ों की यहाँ पे होली जलाई गई, ये किसी से अछूता नहीं है। अब यही आपको थोड़ा घटनाक्रम के संदर्भ में समझने का प्रयास करना है कि 27 सितंबर उन्नीस सौ पाँच को, सत्ताईस सितंबर 1905 को 1905 को कलकत्ता में, ध्यान रखिएगा कलकत्ता में ही जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का जो प्रेस है उसी में यहाँ पे हड़ताल कर दिया गया, उसी में हड़ताल कर दिया गया। और सिर्फ इसी में हड़ताल नहीं किया गया बल्कि छोटे मोटे जो भी प्रेस थे या छोटे मोटे जो भी यहाँ पे औद्योगिक जो भी कारखाने थे वहाँ पे भी कलकत्ता में, बंगाल में कई जगह यहाँ पे हड़ताल देखने के लिए मिली, कई जगह हड़ताल देखने के लिए मिली। यही कारण है कि यहाँ पे देखेंगे तो लगभग, ठीक है, आ, कई सारे नेताओं को धीरे धीरे यहाँ पे गिरफ्तार किया जाने लगा। उसके बाद इधर महाराष्ट्र की तरफ 1905-8 में, 1905 से 8 के दरमियान यहाँ पे चला था। यहाँ पे भी बम्बई में जो कपड़ा मिल था, यहाँ पे बम्बई में कपड़ा मिल था, कपड़ा मिल था, वहाँ के मजदूरों ने यहाँ पे कई सारा हड़ताल किया और इसमें, ठीक है, तिलक पर मुकदमा चलाया गया, बाल गंगाधर तिलक पर मुकदमा चलाया और सजा के खिलाफ यहाँ पे ध्यान रखिएगा बम्बई का श्रमिक संघर्ष मजदूर वर्ग भी यहाँ पे सामना मतलब आया ही आया तिलक को समर्थन करने के लिए। तो यहाँ पे दिखाई दे रहा है ना यहाँ पे कि कहीं कहीं यहाँ पे नेताओं के साथ साथ श्रमिक भी पूरी तरीके से सपोर्ट कर रहे हैं। उसी तरीके से यहाँ पे 1906 में ध्यान रखिएगा, 1906 में जब ईस्ट इंडियन रेलवे का हड़ताल किया गया, ईस्ट इंडियन रेलवे का यहाँ पे हड़ताल किया गया, तो उस समय बड़े बड़े जो नेता थे जैसे कि सी आर दास हो, हो गया, बिपिन चंद्र पाल हो गया, इन सारे राष्ट्रवादी नेताओं ने यहाँ पे पूरी तरीके से अपना समर्थन दिया ही दिया। तो कुल मिला के देखा जाए तो 1905 से 8 के दरमियान यहाँ पे श्रमिक संघर्ष ने आंदोलन में ठीक ठाक अपना योगदान दिया, उल्लेखनीय योगदान दिया। अब यहाँ पे नंबर सेकेंड हो जा रहा है यहाँ पे प्रथम विश्व युद्ध के दौरान। अब ध्यान रखिएगा प्रथम विश्व युद्ध के दौरान। अब प्रथम विश्व युद्ध के बाद से आपको समझने का यहाँ पे कोशिश करना है, ठीक है, कि इसके बाद क्या हुआ या फिर परिणाम क्या हुआ भारत के संदर्भ में। तो भारत में क्या देखेंगे यहाँ पे तो महंगाई बहुत, बहुत अधिक बढ़ गई, महंगाई बढ़ गई। इसके अलावा जो मजदूरी जो दर था, मजदूरी जो कम था, वो बिल्कुल मजदूरों के यहाँ पे कम कर दी गई। इसके अलावा जो प्रोडक्शन जो होता था उसमें भारी मात्रा में यहाँ पे गिरावट देखने के लिए मिली। तो कुल मिला के यहाँ पे देख रहे हैं तो प्रथम विश्व युद्ध के बाद से जनित जो भी समस्याएं थी, भारत को वादे के अनुरूप यहाँ पे कुछ मिला नहीं, और नहीं तो समस्या यहाँ पे बढ़ती गई, ध्यान रखिएगा बढ़ती ही गई। तो इसी समय यहाँ पे ध्यान रखिएगा गांधी जी ने अखिल भारतीय आधार पर मजदूर संघ के गठन का यहाँ पे पूरी तरीके से समर्थन नहीं किया। अब यहाँ पे ध्यान रखना है कि गांधी, गांधी जो है यहाँ पे मजदूर संघ के लेके यहाँ पे बहुत अधिक एक्टिव नहीं थे।
संघ को लेके यहाँ पे वो बहुत अधिक एक्टिव, ध्यान रखिएगा एक्टिव नहीं थे। तो माना जाता है कि एक ऐसा कारण था यहाँ पे कि देखिए मजदूर है यहाँ पे, अगर यही लोग यहाँ पे हड़ताल कर देंगे तो इनके बाल बच्चे फैमिली है यहाँ पे क्या खाएंगे। तो एक बहुत बड़ी समस्या थी यहाँ पे गांधी जी को लेके, यहाँ पे खासकर गांधी जी वर्सेस मजदूर संघ को लेके, जो पूरी तरीके से मजदूरों के हड़ताल के कहीं न कहीं खिलाफ जा रहे थे। लेकिन समस्या तो थी यहाँ पे, ध्यान रखिएगा, प्रथम विश्व युद्ध के दौरान। आगे चल के जब यहाँ पे होम रूल लीग आंदोलन जब छेड़ा गया, होम रूल लीग आंदोलन आपको याद होगा, जो कांग्रेस का जो लखनऊ अधिवेशन था 1916 का, ठीक है, उसी में एनी बेसेंट हो गया या फिर बाल गंगाधर तिलक के द्वारा यहाँ पे हो गया। तो इन लोगों ने यहाँ पे होम रूल आंदोलन को जब यहाँ पे चलाना शुरू किया तो इसी दौरान यहाँ पे मजदूरों ने भी बड़े मात्रा में इसमें भाग लेना शुरू किया। ध्यान रखिएगा, बड़े मात्रा में भाग लेना शुरू किया, ठीक है। इस प्रकार देखेंगे तो आप प्रत्यक्ष रूप से यहाँ पे मजदूरों का अगर देखा जाए तो कहीं ना कहीं यहाँ पे देखिए जो राष्ट्रीय जो उद्देश्य है स्वतंत्रता आंदोलन या फिर स्वराज की जो प्राप्ति को लेके, ये लोग पूरी तरीके से उन्मुख हो रहा था। तीसरे नंबर पे है यहाँ पे असहयोग आंदोलन के दौरान, ध्यान रखिएगा असहयोग आंदोलन के दौरान। तो माना जाता है कि देखिए शुरुआती तौर पे जो कांग्रेस में जो एक आरोप लगता रहा है कि कांग्रेस अमीर वर्ग के लोगों की यहाँ पे पार्टी है, तो कांग्रेस वर्ग जो था, ध्यान रखिएगा, ठीक है, जो कांग्रेस था इन सारे मिथकों को तोड़ने के लिए आपको पता है कि शुरुआती तौर में धीरे धीरे किसानों को यहाँ पे साथ में लाना शुरू कर दिया। खासकर जब कांग्रेस में गांधी का जब आगमन हुआ तो अब भीड़ जुटाना था कहीं ना कहीं, और उसमें एक बहुत बड़ा जो वर्ग था मजदूर भी लोग यहाँ पे मौजूद था। तो इसीलिए यहाँ पे बताया जा रहा है कि आरंभ में देखेंगे तो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस स्वतंत्रता संग्राम के संभावित बल के रूप में मजदूर वर्ग का समझ महत्व तो यहाँ पे समझ नहीं पाई थी। लेकिन जैसे जैसे यहाँ पे इस मजदूर संघ में धीरे धीरे कई सारे नेता लोग यहाँ पे जुड़ते गए जुड़ते गए, अपनी उपस्थिति को यहाँ पे दर्ज कराया, बड़े रूप में जब वहाँ पे भीड़ होना शुरू हुआ तो फिर कांग्रेस भी उनके महत्व को समझने लगी। तो यहाँ पे आपको ध्यान देने की ज़रूरत है कि 1920 में 1920 में यहाँ पे लाला लाजपत राय के नेतृत्व में, लाला लाजपत राय सॉरी राय के नेतृत्व में, तो नाम याद रखिएगा लाल बाल पाल, ध्यान रखिएगा लाला लाजपत राय, बिपिन चंद्र पाल, बाल गंगाधर तिलक, इन लोगों के जो विचारधाराएं थे बिल्कुल क्रांतिकारी विचारधाराओं से लोग लैस थे। तो यहाँ पे आपको ध्यान रखने की यहाँ पे क्या है जरूरत है, ठीक है। और क्रांतिकारी विचारधारा में एक चीज अनिवार्य तत्व है, हिंसा का भी आना यहाँ पे तय है, ध्यान रखिएगा हिंसा का ही आना यहाँ पे तय है। तो लाला लाजपत राय के नेतृत्व में यहाँ पे अखिल भारतीय अखिल भारतीय मजदूर संघ कांग्रेस, मजदूर संघ कांग्रेस का गठन किया गया, गठन किया गया। इसी को यहाँ पे बोला जाता है यहाँ पे एटक, ध्यान रखिएगा, all India, all India labour union, labour union Congress, ध्यान रखिएगा, लेबर यूनियन कांग्रेस, इसी को यहाँ पे बोल दिया था शॉर्ट में एटक, ठीक है, AITUC, all India labour union Congress, ध्यान रखिएगा, लेबर यूनियन कांग्रेस की स्थापना यहाँ पे कर दी गई। लेकिन यही समझ समस्या है कि गांधी हर हाल में नहीं चाह रहे थे कि मजदूर जो लोग हैं, श्रमिक जो वर्ग है, इस आंदोलन में यहाँ पे नेतृत्व करें, ठीक है। उनकी इच्छा थी यहाँ पे कि पार्टिसिपेट ये लोग नहीं करें, लेकिन अब मजदूर मानने वाला यहाँ पे लोग नहीं था। मजदूरों ने यहाँ पे, मजदूरों ने गांधी के मना करने के बाद भी, गांधी के मना करने के बाद भी असहयोग आंदोलन में, असहयोग आंदोलन में भाग लिया। जैसे कि इसका कुछ घटनाक्रम के रूप में आप समझ सकते हैं कि मई 1921 में, मई 1921 में चाय बागानों में, ध्यान रखिएगा, चाय बागानों में यहाँ पे कूलियों की यहाँ पे हड़ताल कर ली गई असम बंगाल के तरफ, और माना जाता है कि यहीं से बंगाल के क्षेत्रों की तरफ, असम के क्षेत्रों की तरफ 1921 में तेजी से असहयोग आंदोलन यहाँ पे फैलता चला गया, फैलता चला गया। तो इस प्रकार देख रहे हैं कि असहयोग आंदोलन में भी कहीं न कहीं प्रत्यक्ष और अप्रत्यक्ष रूप से मजदूर वर्ग की भागीदारी है ही। चौथे नंबर पे है यहाँ पे साइमन कमीशन का बहिष्कार, साइमन कमीशन का बहिष्कार। अब इसको थोड़ा समझने का प्रयास करना है कि साइमन कमीशन देखिए आया था तो 1900 लगभग 28 के आसपास यहाँ पे आया हुआ था, लेकिन इस दौरान जो यहाँ पे थोड़ा जो घटनाएं घटी थी बीच में, बीच में यहाँ पे थोड़ा इसको समझने का प्रयास कीजिए। जैसे कि यहाँ पे असहयोग आंदोलन की वापसी के बाद, असहयोग आंदोलन की वापसी के बाद अगर बीच का जो गैप देखा जाए लगभग नमक सत्याग्रह तक, नमक सत्याग्रह तक, तो इस बीच देखेंगे तो यहाँ पे गांधी तो लगे हुए थे रचनात्मक कार्य करने में, तो कांग्रेस की जो स्थिति थी, कांग्रेस की जो स्थिति बहुत अधिक यहाँ पे मजबूत नहीं थी, मजबूत नहीं थी। इसीलिए माना जाता है कि इसी का यहाँ पे फायदा यहाँ पे वामपंथियों ने उठाया, वामपंथियों ने उठाया और धीरे-धीरे जो एटक में जो प्रभाव पड़ता गया, अर्थात अखिल भारतीय जो संघ कांग्रेस जो बना हुआ था उसमें जो प्रभाव बढ़ता गया, यहाँ पे वामपंथियों का यहाँ पे प्रभाव पूरी तरीके से यहाँ पे बढ़ते चला गया। और इसका सबसे बड़ा कारण था यहाँ पे, ठीक है, कांग्रेस का यहाँ पे सुस्त होना, खासकर असहयोग आंदोलन के बाद, ध्यान रखिएगा असहयोग आंदोलन के बाद। लेकिन यहाँ पे जब Simon commission, Simon commission Bharat आया, साइमन कमीशन भारत आया, तो जैसे आपको पता होना चाहिए कि भारत के अलग-अलग प्रांतों से इसका यहाँ पे विरोध किया गया। और इसी दरमियान 3 फरवरी 1928 को, 3 फरवरी 1928 को जब बम्बई पे आगमन हुआ तो वहाँ पे भी संपूर्ण साइमन कमीशन का यहाँ पे बहिष्कार किया गया, उसके खिलाफ प्रदर्शन किया गया। तो यहाँ पे इस चीज़ को आप समझ सकते हैं कि मजदूर और किसानों के नेतृत्व में भली भांति उस समय यह संगठित हो चुका था लेबर यूनियन। ध्यान रखिएगा, लेबर यूनियन यहाँ पे संग, मतलब संगठित हो गया था। इसीलिए कई प्रकार के वहाँ पे लोग नारा भी दे रहा था, जैसे कि साइमन कमीशन मुर्दाबाद, पूर्ण स्वतंत्रता, राष्ट्रीय संविधान सभा, सभा के लिए मताधिकार। इसके अलावा मजदूरी के लोग मांग कर रहे हैं कि जीवन निर्वाह योग्य मजदूरी जरूर मिलना चाहिए, 8 घंटे का कार्यक्रम, और यहाँ पे किसानों को भूमि यहाँ पे देना। ऐसे बहुत सारा चीज़ आपको यहाँ पे देखने के लिए मिल जाएगा, तो इससे आपको ध्यान रखिएगा, ठीक है। 3 फरवरी 1928 को इसी बीच यहाँ पे लगभग 1928 में माना जाता है कि अखिल भारतीय श्रमिक और किसान दल का भी यहाँ पे गठन हो चुका था। 1928 में, 1928 में अखिल भारतीय, अखिल भारतीय और किसान दल का, किसान दल का गठन यहाँ पे हो चुका था, ठीक है। तो यहाँ पे सहजानंद सरस्वती का नाम ही काफ़ी है यहाँ पे, जो कि किसान आंदोलन से बिल्कुल वे संबंधित रखते थे। तो कहीं न कहीं देखेंगे तो उसकी जो नींव थी बिहार से ही आपको दिखाई देगी। तो धीरे धीरे ये जो दो वर्ग है यहाँ पे सामने आ गया, एक तो यहाँ पे किसान और दूसरा यहाँ पे हो जाएगा यहाँ पे मजदूर। नेक्स्ट यहाँ पे सविनय अवज्ञा आंदोलन के दौरान, सविनय अवज्ञा आंदोलन के दौरान अब यहाँ पे देखेंगे तो 1930 में जिस सविनय अवज्ञा आंदोलन की यहाँ पे शुरुआत हुई थी, इसमें पूर्णतः कांग्रेस के द्वारा मजदूरों को यहाँ पे शामिल कर लिया गया। तो 1930 के आसपास, 1930 के आसपास यहाँ पे कांग्रेस के द्वारा, कांग्रेस के द्वारा मजदूरों को, मजदूरों को शामिल कर लिया गया, शामिल कर लिया गया, ठीक है। इसके पहले ही देखेंगे तो लगभग एक जुलाई, एक जुलाई से लेके 19 अगस्त उन्नीस सौ उनतीस तक, 19 अगस्त उन्नीस सौ उनतीस तक कलकत्ता के आसपास में यहाँ पे मैंने बताया था कि बंगाल के जूट मिलों में आम हड़ताल यहाँ पे हुई थी।
और इसी का अंदाजा आप लगा सकते हैं कि यहाँ पे जब आम हड़ताल हुई थी, एक सक्सेसफुल कह सकते हैं कि आम हड़ताल यहाँ पे हुई थी। अर्थात यहाँ पे देख रहे हैं ना कि बिल्कुल अवज्ञा करना, शांतिपूर्ण यहाँ पे अवज्ञा करना, और इसी चीज़ का यहाँ पे फायदा मिलता हुआ आपको दिखाई देगा 1930 में। ध्यान रखिएगा 1930 में, और इस आम हड़ताल में भी स्वतंत्रता संग्राम का मुद्दा उठाया गया था किसानों के द्वारा। तो कुल मिला के यहाँ पे आपको समझने का प्रयास करना है कि 1930 के समय भी यहाँ पे कांग्रेस ने पूरी तरीके से मजदूरों को यहाँ पे शामिल कर लिया, खुल के यहाँ पे शामिल कर लिया। और यही कारण है कि 1931 में, 1931 में यहाँ पे जब कराची अधिवेशन होगा, कराची अधिवेशन होगा तो अब कांग्रेस जो है मजदूरों की मांगों को उठाने लगेगा, फंडामेंटल राइट जैसी बातें आएगी और भी मजदूर अधिकार को लेकर जो इनकी मांग थी कराची अधिवेशन में, सब यहाँ पे ठीक है श्रम नीति बनाई गई, श्रमिक कार्यक्रम को भी अपनाया गया। उसके बाद यहाँ पे नेक्स्ट हो जाएगा और लास्ट भी हो जाएगा भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान। ध्यान रखिएगा भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान तो कांग्रेस ने गांधीवादी तरीका से, ध्यान रखिएगा कांग्रेस ने गांधीवादी तरीका से, गांधीवादी तरीका से मजदूरों को बोला, मजदूरों को बोला कि भाई तुम लोग भी क्या करो, आंदोलन करो। मजदूरों को बोला आंदोलन करो। अब यहाँ पे इस का मतलब क्या है, इसका सिंपल सा मतलब है कि उस समय तक देखेंगे तो मजदूरों में बड़े रूप में देखेंगे तो ठीक है वामपंथी लोग यहाँ पे शामिल हो चुके थे, कई सारे नेता भी लोग थे यहाँ पे। और जैसा आपको पता होना चाहिए कि द्वितीय विश्व युद्ध के दौरान यहाँ पे जो वामपंथियों ने भारत के स्वतंत्रता संग्राम में पार्टिसिपेट नहीं किया, चूँकि यहाँ पे रूस जो था मित्र राष्ट्रों के खेमे में था, तो कहीं न कहीं वामपंथी जो विचारधारा के जो लोग थे रूस से ही, अर्थात सोवियत रूस से ही यहाँ पे लोग संचालित हो रहे थे। तो यहाँ पे इसीलिए कांग्रेस ने बोला कि भाई मजदूरों को यहाँ पे शामिल करना है, लेकिन इनकी जो क्रिया पद्धति होगी, कार्य पद्धति होगी, बिल्कुल ही गांधीवादी प्रक्रिया को अपना रहे होंगे। ध्यान रखिएगा गांधीवादी प्रक्रिया को अपना रहे होंगे। माना जाता है कि कांग्रेस, ध्यान रखिएगा कांग्रेस, और खासकर जो मैंने बताया था एटक की बात, जो कि बिल्कुल अखिल भारतीय मजदूर संघ जो कांग्रेस था, बिल्कुल ही यहाँ पे कांग्रेस से घनिष्ठता रखता था, बिल्कुल ही कांग्रेस से यहाँ पे घनिष्ठता रखता ही रखता था। और वहीं पे देखेंगे तो वामपंथी तत्वों का भी वहाँ पे विकास हो रहा था। तो कहीं ना कहीं यहाँ पे एक विचारधारा में ठीक है एक कॉन्फ्लिक्ट दिखाई देगा कि यहाँ पे है तो मजदूर लोग, है तो मजदूर लोग, लेकिन दो धड़ा में बढ़ रहे हैं। एक तो यहाँ पे गांधीवादी प्रक्रिया को अपना रहे हैं और दूसरे तरफ वामपंथी विचारधारा को भी यहाँ पे अपना रहे हैं। हालांकि माना जाता है कि लगभग उन्नीस सौ उनतालीस में उन्नीस सौ उनतालीस में इसी मजदूर संघ से लगभग नब्बे हजार, सोच पा रहे कितनी बड़ी जनसंख्या है, लगभग नब्बे हजार मजदूरों ने युद्ध में साम्राज्यवाद तथा दमनकारी उपायों के खिलाफ यहाँ पे पूरी तरीके से हड़ताल भी किया। राजनीतिक हड़ताल के रूप में आप इसे समझ सकते हैं। उसके बाद से दब जब दौर आज आएगा 1942 का, 1942 का, तो कांग्रेस यहाँ पे ध्यान रखिएगा काफ़ी मजदूर उस समय तक यहाँ पे जुड़ चुके थे और भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान मजदूरों ने अपनी हड़तालों के माध्यम से एक प्रमुख भूमिका निभाई और यह स्वतंत्रता प्राप्त करने के लिए भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के बैनर तले आके पूरी तरीके से लोग, ठीक है, कार्य करने लगे। अर्थात कह सकते हैं कि भारत छोड़ो आंदोलन एक अंतिम जन आंदोलन था जिसमें मजदूरों ने भी बड़ी संख्या में पार्टिसिपेट किया ही किया। अब मजदूरों ने किया, यहाँ से निकल के आ रहे हैं, अर्थात वे गांधीवादी प्रक्रिया का हिस्सा हो रहे हैं। अब यही, ठीक है, कह सकते हैं कि एक जो कहीं कहीं आरोप लगता है कि वामपंथियों ने भारत छोड़ो आंदोलन में साथ नहीं दिया, तो अब इस वामपंथी में कितने लोग बचे होंगे आप इसी से अंदाज़ा लगा सकते हैं कि बहुत बड़ी मात्रा में यहाँ से निकल के लोग गांधीवादी प्रक्रिया का हिस्सा बन चुके हैं, अर्थात स्वतः फुर्त यहाँ पे हो चुके हैं और भारत छोड़ो आंदोलन में प्रयास कर रहे हैं भारत को आज़ादी दिलाने का। तो कुल मिला के यही सारी बातें था। अब यहाँ पे फाइनली आपको निष्कर्ष यहाँ पे लिखना है और निष्कर्ष में आपको बताने की कोशिश करना है कि देखिए औद्योगिक श्रम वर्ग के उद्भव ने लगभग जो बीसवीं शताब्दी में इसकी जो शुरुआत हुई, आधुनिक भारतीय इतिहास को प्रभावित करना पूरी तरीके से शुरू कर दिया। क्योंकि यहाँ पे जो बीसवीं सदी में यहाँ पे शुरुआत हुई थी एक मास मूवमेंट पे, ध्यान रखिएगा मास मूवमेंट पे, जहाँ पे बड़ी संख्या में मजदूरों ने एक संघ यहाँ पे बना लिया था और जब संख्या बढ़ेगी तो अपना प्रभाव ध्यान रखिएगा डालेगी ही डालेगी। इसीलिए श्रमिक जो आंदोलन भारत की स्वतंत्रता के लिए यहाँ पे कह सकते हैं कि एक अच्छा खासा एक नींव का यहाँ पे इसने कार्य भी किया। और लगभग 1920 तक आते आते 1920 तक आते आते जब यहाँ पे एटक की स्थापना हो चुकी थी, एटक की जब स्थापना हो चुकी थी, तो श्रमिक आंदोलन का आप एक संगठित कह सकते हैं कि नेतृत्व के दौर में एक नया अध्याय पूरी तरीके से शुरू हो गया। और यही कारण है कि मजदूरों ने अब यहीं से शुरू हो गया, ठीक है। 1920 के बाद यहाँ पे 1920-21 का सहयोग हो गया, 1930 का यहाँ पे नमक क्रांति हो गया, सविनय अवज्ञा आंदोलन हो गया, फिर यहाँ पे उन्नीस सौ उनतालीस हो गया, 1942 हो गया। हर जगह आपको बताने का प्रयास करना है कि हर जगह इन लोगों ने सो भारत के स्वतंत्रता आंदोलन में अग्रणी भूमिका निभाई ही निभाई और जिन्होंने कह सकते हैं कि भारतीय स्वतंत्रता संग्राम में महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हुए भारत को आज़ादी दिलाने का भी प्रयास किया। तो ये सारी बातें हैं, कुल मिला के यही था कंप्लीट आंसर राइटिंग, ठीक है। फीडबैक अपना जरूर दें। Thanks for watching. जय हिंद।